नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10 वर्सस टेक्नो क्यामन 16 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रेड्मी नोट 10 में 6.31 इंच जबकि टेक्नो कैमन 16 में 6.73 इंच की लेंथ मिलती है Width की बात करें तो Redmi Note 10 में 2.93 इंच, जबकि Tecno Camon 16 में 3.04 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो Redmi Note 10 में 0.33 इंच, जबकि Tecno Camon 16 में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि Redmi Note 10 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Redmi Note 10 में 178.8 ग्राम्स, जबकि Tecno Camon 16 में 207 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि Redmi Note 10 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Redmi Note 10 में Super AM OLED जबकि Tecno Camon 16 में TFT की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक रेशीयो Redmi Note 10 में 20 रेशीयो 9 जबकि Tecno Camon 16 में 20.5 रेशीयो 9 देखने को मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi Note 10 में 6.43 इंचर्स जबकि Tecno Camon 16 में 6.8 इंचर्स की साइज देखने को मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Redmi Note 10 में 1080 x 2400 और Tecno Camon 16 में 720 x 1640 देखने को मिलता है Screen to Body Ratio Redmi Note 10 में 83.53 जबकि Tecno Camon 16 में 83.35 प्रतिशत देखने को मिलता है बात करें PPI Density की तो Redmi Note 10 में 409 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Tecno Camon 16 में 263 पिक्सेल प्रति इंच देखने को मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की Mobile Phone का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो Redmi Note 10 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Tecno Camon 16 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, depth camera, macro camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो Redmi Note 10 में 13 different type के features मिल जाते है और techno camera 16 की बात करें तो उसमें 11 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Redmi Note 10 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 8 different features मिलते है और techno camera 16 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 8 different features देखने को मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Redmi Note 10 में Adreno 612 जबकी techno camera 16 में Mali G52 देखने को मिलता है chipset की बात करें तो Redmi Note 10 में Qualcomm Snapdragon 678 और Tecno Camon 16 में MediaTek Helio G70 मिलता है बात करें RAM की तो Redmi Note 10 में 6 GB जबकी techno camera 16 में 4 GB मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते है वो Redmi Note 10 में 128 GB जबकी techno camera 16 में 64 GB देखने को मिलती है expandable memory की बात करें तो Redmi Note 10 में up to 512 GB जबकी techno camera 16 में up to 256 GB है operating system की बात करें तो Redmi Note 10 में Android V11 जबकी techno camera 16 में Android V10 Q देखने को मिलती है battery की बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Redmi Note 10 में 3 colors जबकी techno camera 16 में 2 colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बात करें प्राइस की तो Redmi Note 10 की 14,499 रूपीज जबकी techno camera 16 की 11,499 रूपीज प्राइस देखने को मिलती है finally बात करें है result की तो display में Redmi Note 10 आगे है main camera में techno camera 16 आगे है front selfie camera में techno camera 16 आगे है performance में Redmi Note 10 आगे है internal memory में Redmi Note 10 आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है जो की 12,499 रूपे में मिलता है दूसरा Xiaomi Redmi Note 10 Pro है जो की 17,857 रूपे में मिलता है तीसरा Realme Nazo 20 Pro है जो की 14,999 रूपे में मिलता है और last competitive phone की बात करें तो उसमें Realmeade है जो की 13,999 रूपे में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना